आज की कक्षा में हम कौन और उसके प्रकार के बारे में चर्चा करेंगे चो हमारे लिए महतोपुन है पहले बात करें कौन क्या होता है कौन किरणों के बीच के जुखाव को कौन कहते हैं कौन बनाने वाली दोनों किरणों को कौन की भुजा कहते हैं कोणों के परकार कोणों के मुख्य रूप से साथ परकार होते हैं सुन्ने कोण, नियून कोण, सम कोण, अधिक कोण, रिजुरेख्य कोण, व्रहत कोण, और संपूरक कोण ये कोणों के परकार हैं शुन्य कौन येदि कौन बनाने वाली दोनों किरणों के मद्धे का जुखाव सुन्य हो तो ऐसे कौनों को सुन्य कौन कहते हैं न्यून कौन ऐसा कौन जो सुन्य अंस से बड़ा प्रन्तु 90 अंस से छोटा हो न्यून कौन कहलाता है जैसा कि चित्र में दर्शाया गया है है समकोन की परिभाषा ऐसा कौन जिसे बनाने वाली दोनों किरणों की मद्धे का जुखाव अंस 90 डिगरी का हो तो वह कौन समकोन है जैसा कि चित्र में दर्शाया गया है अधिक कौन ऐसा कौन जो 90 अंस से बड़ा प्रंतु 108 से छोटा हो अधिक कौन कहलाता है अधिक कौन का मान 90 डिगरी से 180 डिगरी की बीच का होता है जैसा कि चित्र में दर्शाया है रिजू कौन 180 डिगरी अंज का कौन रिजू कौन कहलाता है रिजू कौन की परिभाशा ऐसा कौन जिसे बनाने वाली दोनों किरने एक दूसरे की विप्रित दिशा में हो रिजू कौन कहलाता है व्रहत कौन ऐसा कौन जो 180 डिग्री अंस से बढ़ा प्रंतु 360 अंस से छोटा हो तो वह कौन व्रहद कौन कहलाता है जैसा कि चित्र में दर्शाया गया है संपूरक कौन 360 डिग्री अंस का कौन संपूरक कौन कहलाता है संपूरक कौन की परिभाशा यदि कौन बनाने वाली दोनों किर्णों के मद्धे का जुकाव 360 डिग्री अंस का हो तो ऐसा कौन संपूरक कौन कहलाता है झाल झाल